Hello everyone, it's me sir और आप सभी का Dragan Master के और एक एपिसोड में स्वागत है। तो ये वाले एपिसोड के स्टार्टिंग में क्वीन सिटी के अंदर ली फैमिली का जो बड़ा सा मैंशन था उसी का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे तो जाओ बचुआ ना अभी तो अपने कजिन के साथ आ चुका था। और फिर तो हम लोग को पता चलता है कि क्वीन सिटी के प्रिंसेस ने ना जाओ के कजिन को तो यहाँ पे आज अपने टी पार्टी में इन्वाइट किया था, जहाँ पे ना और दो तीन गेस्ट भी आने वाला था।
और और जहाँ
यहाँ पे आने के बाद तो जाओ से ना अभी दूसरी प्रिंसेस से कहता है कि ये मेरा कजिन है जो आज के आज ना इंपीरियल सिटी से यहाँ पे आया है।
और
इसी के साथ उसी प्रिंसेस को दिखाया जाता है जिसका नाम तो यहाँ पे ली कामियो बताया था, जो प्रिंसेस होने के साथ साथ ना क्वीन सिटी के एल्डेस्ट मिस्ट्रेस भी थी।
और
जो ना यहाँ पे तो इंपीरियल सिटी के नाम से ही खुश हो जाती है क्योंकि उसका जो यहाँ पे गेस्ट आया था वो लोग भी तो यहाँ पे इंपीरियल सिटी से ही था।
दूसरी
दूसरी ओर तो जाओ को दिखाया था जो ना अभी तो प्रिंसेस का जो गेस्ट था उसे देखने के बाद चौंक गया था क्योंकि ये वाला गेस्ट ना और कोई नहीं जाओ का जानी दुश्मन प्रिंस यांग था, जिसका एक हाथ तो उसने तेरह साल की उम्र में काट दिया था।
और जो
जो भी तो यहाँ पे जाओ को देखने के बाद चिल्लाते हुए कहते हैं कि जाओ मिंगलिंग तुम यहाँ पे कर क्या रहे हो?
पर
तभी ना यांग के पीछे तो ग्रेट यंग डायनेस्टी का प्रिंस जाओ आते हुए कहता है कि अरे दोस्त तुम इतना भड़क क्यों रहे हो, वैसे भी हम लोग तो अभी प्रिंसेस के पार्टी में आए तो हम लोग को ऐसे भड़कना नहीं है।
जिस
तो तभी जाओ भी यंग से कहता है कि देखो तो तुम्हारा दोस्त कितना अच्छा है, तुम्हारे दोस्त की बात को ना तुम्हें यहाँ पे सुनना चाहिए, और अभी तो मैं यहाँ पे अपने कजिन के साथ आया हूँ इसलिए मैं यहाँ पे ना लड़ाई करना नहीं चाहता हूँ।
और अभी
तो इन दोनों को ऐसे बात करते हुए देखने के बाद ना प्रिंसेस ली तो अभी यंग से पूछ लेते हैं क्या आप इनको पहचानते हो?
तो
यंग तो कहते हैं कि हाँ वो ना जाओ को तो बहुत ही अच्छे से पहचानता है, ये ना बहुत साल पहले का बात है जब उन लोगों के महल में ना एक चोर घुस आया था।
था
यंग ने तो अपने ड्रैगन को उसके पीछे लगा भी दिया था, लेकिन फिर भी ना वो चोर पता नहीं कैसे तो भाग चुका था। पर जाओ तो कहते कि अरे बच्चा इतना झूठ तो मत बोलो, वैसे भी उस रात को ना मैं तो तुम्हारे सिस्टर के साथ बैठे बैठे दारू पी रहा था, और दोस्तों तुम्हें तो पता है तुम लोग का महल कितना बड़ा है, उसके अंदर तो मैं गुम हो चुका था, लेकिन हाँ वहाँ पे ना बाहर निकलते हुए मुझे बहुत से ड्रैगन के साथ फाइट करना पड़ा था जिन लोगों को तो मैं आसानी के साथ निपटा दिया था, और अब भी तो मुझे पता चला कि वो सब तो तुमने भेजा था।
और तभी
ना प्रिंस तो अचानक से क्या उठता है कि बच्चे ये सब कुछ बात ना बहुत साल पहले के, तो उन सबको ना अभी भुला देना चाहिए, वैसे भी अभी मुझे पता चला है कि तुम वही स्वॉर्ड मास्टर हो जिसके बारे में मैंने इतना कुछ सुना था, और अभी ना तुम्हारा इतना तारीफ सुनने के बाद मुझसे और रहा नहीं जाता, तो चलो ना भाई साहब हम दोनों यहाँ पे दो दो हाथ कर लेते हैं। लेकिन तब ना पीछे तो यंग सामने आते हुए कहता है कि ब्रदर मुझे तो लगता है कि आपको इसके बारे में ना अच्छे से पता नहीं है, इसका जो शॉर्ट कल्टीवेशन का की था वो तो बहुत साल पहले टूट चुका था और अभी तो एक मामूली Dragan Master बन चुका है।
जो
सुनने के बाद पहले तो यहाँ पे यू चौंक जाते हैं, उसके बाद ना वो बचुआ तो जोर जोर हंसते हुए जाओ से ये कहते हैं कि देखो तो जो बंदे के बारे में मैंने इतना सब कुछ सुना था, एक इतना बड़ा स्वॉर्ड मास्टर अब एक मामूली से Dragan Master बन चुका है।
जिसमें
तो जाओ बचुआ क्या उठते हैं कि हाँ उसका नाम तो जाओ मिंगलिंग है और अभी ना तो एक छोटा सा मामूली सा Dragan Master बन चुका है, इसलिए तो वो चाहते हैं कि यंग मास्टर you ना उससे यहाँ पे कुछ सिखा दे। और प्रिंस तो जाओ को ये कह के टाल देते हैं कि जाओ यू ना रॉयल फैमिली के अंदर तो एक छोटा सा चूहा है और तुम तो देखो तुम कितने जीनियस हो, तुम जैसा एक जीनियस को मैं क्या ही सिखा सकता हूँ।
और जो
सुनने के बाद जाओ तो अभी अपने कान में उंगली करते हुए कहता है कि पहले तो मुझे लगा था कि प्रिंस यांग यहाँ पे एक बेवकूफ है, लेकिन अभी तुम्हें देखने के बाद तो मुझे पता चल रहा है कि तुम तो उससे भी ज्यादा बड़े बेवकूफ़ और अभी मैं तुम दोनों को क्या ही कह सकता हूँ, क्योंकि मुझे तो ये अच्छे से पता है कि पूरा का पूरा जो इम्पीरियल पैलेस है वो तो पूरा ना गधों से भरा हुआ है।
हूँ। इतना
सब कुछ सुनने के बाद दो अभी प्रिंसेस यंग भक्त हुए कहते हैं कि बच्चे तुम्हें पता भी है तुम यहाँ पे किसके बारे में ये सब कुछ बके जा रहे हो, वैसे भी तुम्हें पता है ना कि मेरे साथ साथ मेरा ये भैया दोनों के दोनों ही हम लोग प्रिंस है। पर यहाँ पे तो दो बार यंग को यूँ रुकाते हुए कहता है कि अरे बच्चे को भौंकने दो ना, वैसे भी मुझे ना इसका अंदाजा अच्छा ही लग रहा है।
पर
तो बिना इन तीनों के बीच में तो प्रिंसेस ले आते हुए कहते हैं कि अरे वैसे भी यहाँ पे बहुत बात साथ हो गया, चलो थोड़ा सा बैठ के यहाँ पे चाय वाय पिया जाता है। दूसरी ओर जाओ बच्चों तो अपने मन में ये सोच रहा था कि यंग के बारे में तो सब कुछ ठीक है, उसे तो मैं कभी भी समझ सकता हूँ, लेकिन उसका भाई यानी कि ये टियान डायनेस्टी का यू यहाँ पे कर करे मुझे तो यहाँ पे ना कुछ ना कुछ तो लोचा लग रहा है।
और
इसी के साथ थोड़ी देर बाद का सीन दिखाते हैं जहाँ पे ना यू बचे तो अभी यंग से छुपते छुपाते हुए ना और एक बंदे के साथ तो जाके मुलाकात कर रहा था।
जिस
इस बंदे के बारे में तो हम लोग को पता था कि ये बंदा तो और कोई नहीं किंग एन का बेटा एन क्विंग बैंग था। जो बच्चे तो ये सुन के चौंक चुका था कि यहाँ पे ना उन लोगों के सामने जाओ फैमिली का यंग मास्टर यानी कि जाओ मिंगलिंग आ चुका था।
जिस
जिसमें तो यू ये कहते हैं कि मुझे पता नहीं यहाँ पे क्या चला है, लेकिन अगर इसके बारे में जाओ के पप्पा जी को भी पता चल गया ना तो वो तो यहाँ पे किसी पावरफुल को भेज दा, ना कि अपने बेटे यानी कि इस कमजोर को यहाँ पे भेज देता।
तो
क्वीन फैंग तो क्या होता है कि अगर ऐसा ही पता तो चलो ना हम लोग अपना जो प्लान है उसे ही फॉलो करते हैं। और हाँ बच्चे अगर तुम्हें यहाँ पे मौका मिल जाए ना तो इस जाओ मिंगलिंग का खेला खत्म कर यूँ तो ये कहता था कि वो ना जाओ जैसा एक कमजोर और छोटे बच्चे को ना मार के तो अपना हाथ गंदा नहीं करना चाहता।
कर देना। जो
जो सुनते ही तभी क्वीन फैंग कह देता है कि ठीक है तुम नहीं तो मैं ही सही, मैं ही उसे मार दूंगा। वैसे भी तुम्हें ये पता चलना चाहिए कि वो ना जाओ क्लान का यंग लड़े उसे मारने में ना जाओ क्लान के ऊपर थोड़ा सा ही असर तो होगा। और इसी के साथ जाओ को दिखाते हैं जो ना अभी खाना खाते हुए तो अपने कजिन से पूछ बैठते हैं कि ये यू यहाँ पे कर क्या रहे हैं।
और जिसमें
तभी जी क्या उठती कि आपको सच में पता नहीं वो अभी तक प्रिंस नहीं बनाए और उसका जो प्रिंस बनने का ऑफिशियल सेरेमनी है ना वो तो यहाँ पे होने वाला है। और आपको ये भी पता चलना चाहिए कि इस सेरेमनी के अंदर ना एक प्रिंसेस को चुना जाता है और मुझे तो अभी ये लगता है कि इसके अंदर ना प्रिंसेस ली का भी नाम आ सकती है। जो सुनने के बाद साथ तो अपने मन में ये सोच रहा था कि हाँ ये बच्चे के अंदर दम तो है, मुझे तो लग रहा है कि ये बच्चे ने अपना जो रियल पावर है उसे तो छुपा रहा है, लेकिन फिर भी मुझे तो अभी तक ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे तो कुछ ना कुछ तो बहुत ही बुरा घटने वाला है।
तब
बिना यहाँ पे तो जी पूछ बैठे हैं कि ब्रदर आपको क्या लगता है कि इसके अंदर प्रिंसेस ली का नाम आ सकती है। जो सुनते ही तो अभी जाओ कहता है ये मैं कैसे कह सकता हूँ, वैसे भी तुमने तो कहा यहाँ पे तो बहुत सारे प्रिंसेस हैं जिसका नाम यहाँ पे आ सकते हैं, तो सबको ना देने के बाद मैं ऐसे क्या उसका रिप्लाई दे सकता हूँ। और अभी तो तुम्हें ये पता चलना चाहिए कि यूना अभी तो होने वाला किंग है जिसके साथ तो ऐसे वैसे किसी का शादी नहीं हो सकता, इसीलिए ना अगर वो ली के साथ यहाँ पे शादी करना चाहता है तो पहले वो देखेगा कि ली उसे यहाँ पे अपने क्वीन सिटी से क्या कुछ दे सकता है।
है।
बिना जाओ को तो यहाँ पे कुछ पता चल जाता है, जहाँ पे तो जाओ अपने मन में ये सोच रहा था कि अभी तो उसे पता चल चुका है कि यूना सच में यहाँ पे तो ली के साथ ही शादी करने के लिए आया है, क्योंकि क्वीन सिटी के अंदर कुछ ऐसा चीज है जिसके पीछे ना सब यहाँ पे हाथ धो के पड़े हुए हैं।
और
इसी के साथ हम लोग को बताया था कि यू अगर ली के साथ शादी कर लेती तो उसे ना आसानी के साथ ये जो क्वीन सिटी है वो तो मिल ही जाएगा। और अभी तो ये क्वीन सिटी ना जाओ क्लैन के अंदर है।
और
अभी अभी कुछ महीने पहले ना जाओ फैमिली ने ना रॉयल फैमिली के अंदर जो इनर कोर्टयार्ड है वहाँ पे तो बहुत ही अच्छा जगह बना चुका है। और अभी तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बंदा ना उसी जगह को हथियाना चाहता है। और जाओ को ऐसे सोचते हुए देखने के बाद ना अभी तो जी जाओ से पूछ लेती है कि अरे भैया आप इतने उदास क्यों देख रहे हो, जिस पर तो जाओ भी कहते हैं कि ना ना वैसे कोई बात नहीं।
और
इसी के साथ जाओ तो अभी चीज़ से कहती हैं कि देखो तो मैं तो यहाँ पे बहुत टाइम से आ चुका हूँ, लेकिन अभी तक ना मैं तो अपने अंकल के साथ ही मुलाकात नहीं किया।
जिस पे
तो बेचारी क्या उठती कि अरे देखो तो मैं तो आपको इसके बारे में बताना ही भूल गया था, मेरा पप्पा तो अभी बहुत दिनों से इंपीरियल सिटी में गया हुआ है।
और
जाने से पहले तो मुझे बहुत सारे विंड क्रिस्टल डंडेलियन पकड़ने के बारे में भूल गए थे, लेकिन अभी तक तो मुझे एक भी हाथ नहीं लगा। तो जाओ तो पूछ बैठते हैं कि ये चीज़ है क्या, वैसे भी इसके बारे में तो मैं पहले बार सुन रहा हूँ।
जिस
तो अभी जी कहती कि ये क्रिस्टल जो है ना ये बहुत ही काम का है, ये हम लोग का जो फर्नेस का फायर है इसे ना बहुत ही तेज कर देते हैं। वैसे भी इसे पीसने के बाद इसके अंदर का जो हवा है ये बहुत ही तेज बाहर आता है, जिससे क्या होता है जो फर्नेस का फायर है वो बहुत ही तेज गर्म होने लगता है।
जो
जो सुनते ही तो जहाँ पे क्या होता है कि अगर ऐसा है तो इससे तो वेपन बनाना बहुत ही आसान हो जाएगा।
तो
जी तो क्या होती है कि हाँ हथियार बनाना तो बहुत ही आसान है, इसी के साथ साथ ना हम लोग तो उसी हथियार के जो एम्बलम है उसके अंदर तो विंड को भी डाल सकते हैं।
तब
बिना यहाँ पे तो जाओ क्या होता है कि हाँ वो भी ना अपने ड्रैगन के लिए एक लाइट स्पीड से आर्मर बनाना चाहता था, पर अगर मुझे लगे हाथ ये भी मिल गया ना तो ये तो मेरे लिए बहुत ही आसान होगा।
जिस पे
तो जी क्या होती है कि आपको ना शायद इस विंड एलिमेंट के बारे में पता नहीं होगा, लेकिन अगर आपके ड्रैगन के आर्मर के ऊपर ये विंड एलिमेंट का एम्बलम लग भी गया ना आपका ड्रैगन ना विंड के मदद से बहुत तेज उड़ पाएगा और इसी के साथ साथ उसका पावर भी यहाँ पे ना बहुत कम खर्च होगा।
तो तो
तो बच्चे होते हैं खुशी का मारा कहते थे कि चलो हम लोग यहाँ पे बैठे बैठे करके नहीं चलो झटपट करके दो दिन यहाँ पे पकड़ के ले आते हैं।
और
इसी के साथ जीन अभी तो जाओ को उसी विंड क्रिस्टल जो डेंडेलियन था उसी के यहाँ पे फ़ील्ड में लेके हाजिर हो चुका था, जिसे देखते हुए तो जाओ भाई ये सोच रहा था अभी तो जाओ को पता चल चुका कि इन्हें पकड़ना इतना मुश्किल क्यों है, क्योंकि देखो तो ये लोग कितने स्पीड के साथ उड़े जा रहे हैं।
क्या
जिन्हें देखते हुए तो अभी जाओ पूछ लेते हैं कि ये तो सिंपल डेंडेलियन है, इसे तो मैं आसानी के साथ अपने हाथ से ही पकड़ सकता हूँ। तो यहाँ पे ना जिन तो कहते थे कि ठीक है भैया जाओ जाके अपने हाथ से पकड़ के दिखाओ।
लेकिन
लेकिन जाओ बच्चों जब इन लोगों को अपने हाथ से पकड़ने के लिए जाता है ना तब भी तो उसे पता चल जाता है कि ये जितना देखने में आसान लग रहा था उतना आसान है नहीं।
इसी
इसलिए तो जाओ बच्चों ना आखिरकार अपने ग्रीनी को बाहर निकलते हुए कहते हैं कि जाओ बच्चे ग्रीनी जाके ना यहाँ पे दो दस को ना दबोच के लेके आओ। और यहाँ पे तो दिखाया जाता है कि इसे पकड़ने के लिए ना ग्रीनी बच्चों को भी तो दिक्कत आ रहा था। ये देखते हुए तो जाओ भी चिल्लाते हुए कहता है कि अरे ये चीज़ इतना मुश्किल क्यों है। और ऐसे बार बार ग्रीनी को हारते हुए देखने के बाद ना जाओ तो चिल्लाते हुए कहता है कि अरे ग्रीनी बच्चे तुम करके ना हो, वैसे भी तुम्हें पता है ना तुम एक पवित्र ड्रैगन हो, तो चलो ना झटपट करके अपने पवित्र रोशनी का यूज़ करके सबको पैरालाइज कर दो। जो सुनने के बाद ना ग्रीनी बच्चों तो वैसा ही करने लगता है, लेकिन तब बिना पीछे तो जिन चिल्लाते हुए कहते हैं अरे बच्चों बच के। तब भी यहाँ पे पता चलता है कि जो फूल के पीछे हम लोग ग्रीनी भाग रहा था ना अंदर का जो क्रिस्टल था वो तो टूट जाता है, जिसके चक्कर में ना बाहर तो बहुत तेज विंड बाहर आने लगता है।
उसके
और जो ना देखते ही देखते छोटा सा एक विंड टॉर्नेडो में तब्दील हो जाता है, जिससे ना जैसे तैसे तो हम लोग जाओ अपने कजिन को लेके बाहर आ जाते हैं।
और और
अभी तो बाहर आने के बाद ना जिन तो अपने भैया से कहता है कि अरे देखो तो जाओ भैया आपको तो मैं ये बताना ही भूल गया, अगर आप यहाँ पे गलती से भी उस फूल के ऊपर अटैक कर देते हो ना तो उस फूल का जो कोर है वो तो टूट जाएगा, उसी के साथ साथ ना इसके अंदर से तो बहुत ही तेज धमाका बाहर की तरफ आ जाएगा।
कि अगर जो
सुनते तो जाओ भी चिल्लाते हुए कहते हैं कि अभी तो ये हो चुका है, वैसे भी ये बोलने का भी फायदा ही क्या है।
तो जिन तो कहते कि मुझे क्या पता था कि आप उसके ऊपर अटैक कर दोगे, हम तो इन लोगों को यहाँ पे पकड़ने के लिए आए थे।
जिसमें तभी साहब बचुआ ना अपना गलती मान लेता है।
और
इसी के साथ साहब बचुआ तो अपने ग्रीनी से चिल्लाते हुए कहता है कि ग्रीनी मुझे पता है कि तुम ना एक मोना लेवल के ड्रैगन हो, लेकिन आज ना यहाँ पे तुम्हारे ईगो को तुम्हें बाहर फेंक के इन सबको पकड़ना पड़ेगा।
तुम ये समझ गए इन लोगों को
पकड़ना स्टार्ट कर दो कि ये सब ना तुम्हारा खाना है और अगर तुम इन लोगों को पकड़ ना पाए तो तुम्हें ना आज सच्ची में खाना नहीं मिलने वाला है।
जो सुनते ही तो अभी ग्रीनी कहते थे
अरे मालिक आप ये फिक्र मत करो, वैसे भी ये काम ना मेरे लिए तो बहुत ही आसान होने वाला है। पर तभी नहीं तो जिन चिल्लाते हुए कहते हैं कि बच्चे तुम्हें पता नहीं होगा, लेकिन तुमसे पहले भी ना यहाँ पे एक ड्रैगन मोनार्क आया हुआ था जो ना पूरा दिन में भी एक फूल को भी पकड़ नहीं पाया था।
जो सुनते ही ना
ग्रीनी बचुआ तो झटपट करके अपने स्पीड को बढ़ा के उसे फूल के पीछे लग जाते हैं और ऐसा हालत देखने के बाद ना अभी तो नीचे से जिन कहते हैं कि भैया आपका ये वाला ड्रैगन ना कोई आम सा ड्रैगन तो नहीं लग रहा है, लेकिन हाँ इसके ऊपर अगर वही एम्बलम एक बार चढ़ जाता है ना तो ये आसानी के साथ किसी भी गॉड ड्रैगन को तो चुटकी में हरा सकता है।
पर
तभी ना इनर वर्ल्ड के अंदर से तो डेविल लाल चिल्लाते हुए कहते हैं कि अरे मालिक क्या आप लोग यहाँ पे मेरे बारे में बोल रहे हो, लेकिन ऐसा ना मैं तो होने नहीं दूंगा। और हाँ यही तक था, इसी के साथ ये वाला एपिसोड होता है खत्म। अगर आप लोगों को ये वाला एपिसोड अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलते हैं और एक नए तगड़े एपिसोड के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और हाँ सयोनारा।